संविधान संशोधन की कड़ी में आज हम बात करने वाले हैं 25वें, 26वें, 27वें, 28वें, 29वें और 30वें संविधान संशोधन के बारे में और यह इस सीरीज़ का हमारा आठवां लेक्चर है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आप सभी जानते हैं संविधान संशोधन को लेकर हमने सीरीज़ स्टार्ट की है जिसमें हम अब तक हुए तमाम संविधान संशोधनों की बात करेंगे। सभी एग्जाम के में पॉइंट ऑफ के पॉइंट ऑफ व्यू से यह टॉपिक इंपॉर्टेंट है, चाहे आप सिविल सर्विसेज के हो, बैंक के हो, एसएससी सीजीएल के हो या फिर लॉ स्टूडेंट्स हो। तो चलिए हम बात करते हैं क्रम से आज 25वें संविधान संशोधन अधिनियम 1971 के बारे में। तो यह संविधान जो संशोधन है संपत्ति के मूल अधिकारों में कटौती से जाना जाता है और अनुच्छेद उनचालीस बी या सी में वर्णित निर्देशक तत्वों को प्रभावी करने के लिए बनाई गई किसी भी विधि को इस आधार आ, किसी भी विधि को अनुच्छेद चौदह उन्नीस इकतीस द्वारा अभिनिश्चित अधिकारों के उल्लंघन के आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती है। तो आ, ये चीज़ें करी गई। इसके अलावा इसके आ, इसे आर सी कूपर बनाम भारत संघ, ठीक है, आर सी कूपर बनाम भारत संघ ए I R उन्नीस सौ सत्तर एस सी पाँच सौ चौंसठ में दिए निर्णय से उत्पन्न कठिनाइयों को दूर करने के लिए पारित किया गया था और इसके द्वारा अनुच्छेद 31 के खंड दो में संशोधन करके प्रतिकर शब्द, हमने एक बार संशोधन बताया था कि किस प्रकार से प्रतिकर शब्द ऐड किया था और यहाँ पर प्रतिकर शब्द के स्थान पर राशि शब्द रखा गया था। प्रतिकर शब्द क्या था कि सर्वदा से ही विवाद की जड़ रहा है, न्यायालय ने इसका अर्थ समान प्रतिकर बाजार मूल्य से ही लगाया। नए खंड दो ए द्वारा स्पष्ट कर दिया गया कि आर्टिकल इकतीस के अधीन पारित विधियों की विधि मान्यता को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती कि वे आर्टिकल 19 में प्रदत्त मूल अधिकारों का अतिक्रमण करते हैं। नया अनुच्छेद इकतीस सी में यह उपबंधित किया गया कि अनुच्छेद इकतीस के खंड बी और सी में वर्णित निर्देशक तत्वों को प्रभावी करने वाली विधियों की विधि मान्यता को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती कि वह अनुच्छेद चौदह, उन्नीस और इकतीस में प्रदत्त मूल अधिकारों से असंगत है या उनको छीनती है। ठीक है, और बाद में केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के वाद में सुप्रीम कोर्ट ने इस संशोधन को विधिमान्य घोषित किया। छब्बीसवां संविधान संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट है और ये जाना जाता है प्रीवी पर्स के मामले में। एक्चुअल में जब देश आज़ाद हुआ था तो कई देसी रियासतें थी जिनको कुछ विशेष अधिकार दिया गया था, जिसे हम प्रीवी पर्स के नाम से जानते हैं, दिए गए थे। तो यहाँ पर क्या हुआ था कि इसे प्रीवी पर्स के मामले माधवराव सिंधिया बनाम भारत संघ ए I R उन्नीस सौ इकहत्तर एस सी उन्नीस सौ पाँच सौ तीस में दिए निर्णय की की कठिनाइयों, ठीक है, कथाएं नहीं कि कठिनाइयों को दूर करने के लिए पारित किया गया था। एक्चुअल में क्या हुआ था कि न्यायालय, राष्ट्रपति ने एक अध्यादेश जारी किया था और जिसमें उसने भूतपूर्व राजाओं को जो विशेष अधिकार दिए थे उसको समाप्त कर दिया था। लेकिन न्यायालय ने क्या करा, इनके इस आ, जो अध्यादेश है इसको असंवैधानिक घोषित कर दिया। काफ़ी कंफ्यूजन आ रहा था, तो फिर क्या हुआ, एग्जीक्यूटिव यानी कि कार्यपालिका ने संशोधन करा और फाइनली प्रिवी पर that mean राज्य जो राजाएं थे, भूतपूर्व राजाएं राजा थे, उनके विशेष अधिकारों को समाप्त कर दिया गया और इस अनुच्छेद दो सौ इक्यानवे और तीन सौ बासठ को निकाल दिया और एक नया अनुच्छेद तीन सौ तिरसठ ए को जोड़कर भूतपूर्व राजाओं के विशेष अधिकारों को समाप्त कर दिया गया। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि प्रीवी पर्स या छ, या छब्बीस जो प्रीवी पर्स का मामला है कि संविधान संशोधन से संबंधित है, तो हमें उत्तर याद रखना है छब्बीसवां संविधान संशोधन। सत्ताईसवें संविधान संशोधन की हम बात करें तो इस संशोधन को उत्तर पूर्वी क्षेत्र पुनर्गठन योजना को कार्यान्वित करने के लिए पारित किया गया था और इसके द्वारा, किसके द्वारा नहीं है एक्चुअल में, ये इसके द्वारा है। इसके द्वारा संविधान के दो नए अनुच्छेद उनचालीस ए, दो सौ उनचालीस ए और 240 में संशोधन किया गया और दो नए अनुच्छेद दो जो है दो दो सौ उनचालीस बी और तीन सौ इकहत्तर सी जोड़े गए। दो सौ चालीस जो था आर्टिकल, ये मिजोरम और अरुणाचल संघ राज्य क्षेत्रों के लिए कतिपय विशेष उपबंध का प्रावधान करता है और आर्टिकल 371 सी नए राज्य मणिपुर के लिए विधानसभा को समिति के गठन और उसके कार्यों तथा राज्यपाल के विशिष्ट उत्तरदायित्व का उपबंध करता है। अगर हम सत्ताईसवें संविधान संशोधन को कुछ शॉर्ट में समझें तो यहाँ पर मुख्य रूप से तीन चीज़ें की गई थी कि कुछ केंद्र शासित राज्यों के प्रशासकों को अध्यादेश जारी करने के लिए प्रति शक्तिशाली बनाया गया। दूसरा, नए केंद्र शासित प्रदेशों अरुणाचल प्रदेश एवं मिजोरम के लिए कुछ विशेष उपबंध किए गए और तीसरा, नए राज्य मणिपुर के लिए विधानमंडल एवं मंत्रिपरिषद निर्माण के लिए संसद को अधिकार दिए गए। चलिए अट्ठाईसवें संविधान संशोधन की हम बात करें, 1972 में पारित हुआ था और यह संशोधन जो है भारतीय सिविल सर्विसेज के सदस्यों को उपलब्ध विशिष्ट विशेष अधिकार को समाप्त करने के लिए पारित किया गया। इसके लिए संविधान में एक नया आर्टिकल 312 ए को जोड़ा गया जो संसद को उक्त सेवा में कार्यरत सदस्यों के विशेष अधिकारों को समाप्त करने की शक्ति देता है। इसको हम 312 क भी पढ़ सकते हैं। किंतु इस अनुच्छेद का प्रभाव जो है सुप्रीम कोर्ट और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक और संघ लोक सेवा आयोग और राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की सेवा शर्तों पर नहीं होगा। ठीक है, तो अट्ठाईसवां संविधान संशोधन। उनतीसवें संविधान संशोधन की बात करें तो ये मुख्य रूप से नौवीं अनुसूची में दो केरल भू सुधार अधिनियमों को शामिल किया गया है। ठीक है, तो इस संशोधन द्वारा एवं अनुसूची में नौ में, ठीक है, संशोधन द्वारा अनुसूची नौ में दो और अधिनियम, कौन कौन से दो अधिनियम? तो केरल भूमि सुधार अधिनियम 1919 और केरल भूमि सुधार संशोधन अधिनियम 1971 को जोड़ा गया। नवम अनुसूची में शामिल किए गए अधिनियम की वैधता को मूल अधिकारों के अतिक्रमण के आधार पर न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। अब हम बात करते हैं तीसवें संविधान संशोधन की, तो जो कि 1972 में पारित हुआ था। इसके द्वारा संविधान के अनुच्छेद 133 में परिवर्तन यानी कि संशोधन किया गया और संशोधन किया गया और मालियत के आधार पर अपीलों को समाप्त कर दिया गया। ठीक है, संशोधित अनुच्छेद के अधीन अब दीवानी मामले में उच्च न्यायालय के किसी निर्णय अंतिम आदेशों के विरुद्ध सुप्रीम कोर्ट में अपील करने के लिए मामले में कोई सार्वजनिक महत्व का सार्वजनिक प्रश्न अंतर्ग्रस्त होना ही पर्याप्त था। तो नागरिक अधिकार संबंधित मामले में क्या होता था, सुप्रीम कोर्ट में अपील के लिए बीस हज़ार रुपये की ज़रूरत खत्म कर दी, व्यवस्था दी कि यदि विधि की वास्तविक व्याख्या हो तो चलेगा, ठीक है, तो भी अपील की जा सकती है। संशोधन से पूर्व क्या था, तो वाद विषय की राशि बीस हज़ार रुपये से अधिक होने पर अधिकार के रूप में सुप्रीम कोर्ट में अपील की जा सकती थी, चाहे मामले में कोई सार्वजनिक विधि का प्रश्न ना निहित हो। इस संशोधन को की सिफारिश विधि आयोग ने की थी, लेकिन फाइनली यहाँ पर 133 में क्या संशोधन किया कि, कि अगर संविधान सार्वजनिक महत्व का प्रश्न नहीं थे, संविधान की व्याख्या नहीं थे, तो वो ही काफ़ी है, तो सुप्रीम कोर्ट में अपील की जा सकती है। तो तीसरा संविधान संशोधन भी अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। बताइएगा वीडियो कैसा लगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और आने वाले संशोधनों की व्याख्या की जो व्याख्या है हम आने वाले वीडियो में करेंगे। So have a nice day and thanks for watching.